नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिंदी भाषा में ऐसे राइटिंग, जो कि टॉपिक है मेरा प्रिय त्योहार। तो इस टॉपिक पे क्योंकि त्योहार आने वाले हैं और इस दौरान स्कूल में अक्सर ये टॉपिक दिया जाता है बच्चों को लिखने के लिए तो इसमें मैंने पहली चीज़ तो जो पूरा ऐसे है सिक्सटी टू हंड्रेड वर्ड्स में कंप्लीट किया है। दूसरा, यहाँ पर सीधे टॉपिक पे ना आते हुए एक लाइन की भूमिका बांधी गई है। उसके बाद में त्योहार के बारे में इंट्रोडक्शन दिया गया है। और जो ऐसे की जो बॉडी है, उसमें ये लिखा गया है कि हम तैयारी कैसे करते हैं, उसके बाद में त्योहार को मनाते कैसे हैं, और अंत में ये बताया गया है कि इस पूरे त्योहार से हमें क्या सीखने को मिलता है, क्या हम इससे सीख लेते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। टॉपिक है मेरा प्रिय त्योहार। भारत में अनेक त्योहार मनाए जाते हैं, उनमें एक है होली। यह मेरा प्रिय त्योहार है। इसे रंगों का त्योहार भी कहा जाता है। त्योहार से पहले हम रंगों, पिचकारी तथा मिठाइयों की खरीदारी करते हैं। मैं अपने मित्रों के साथ आँगन तथा गलियों में गुलाल लगाने जाता हूँ। दिन भर हम गीत लगाकर नाचते हैं। साथ ही पुए पकवानों को खाने तथा खिलाने का सिलसिला भी जारी रहता है। पूरा दिन उमंग एवं उत्साह छाया रहता है। इसलिए होली का त्योहार मुझे बहुत ही आकर्षक लगता है। यह हमें बुराई से दूर तथा अच्छाई के मार्ग पर चलने की शिक्षा देता है।